नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया की बात। मैं अभिसार शर्मा, मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश। और आज तीन मुद्दों की चर्चा करने हम जा रहे हैं। Shahrukh Khan की Pathaan को मिली अपार सफलता, नफरती गैंग को करारा तमाचा। मुद्दा नंबर दो, BBC की एक डॉक्यूमेंट्री पर मोदी सरकार का जो रवैया निहायत ही शर्मनाक, क्या भारत में लोकतंत्र बचा है? और मुद्दा नंबर तीन, एक कथावाचक धीरेन शास्त्री का जो रवैया है और पत्रकार जिस तरह से उनके सामने नतमस्तक हो रहे हैं, पत्रकारिता को शर्मसार किया जा रहा है, एक बहुत बड़ी साजिश भी दिखाई दे रही है। ये तमाम मुद्दे होंगे। शुरुआत हम करने जा रहे हैं Shahrukh Khan की Pathaan के साथ। जी हां, करीब एक सवा साल पहले झूठे मामलों में उनके बेटे को जेल में बंद किया गया था। उस वक्त Pathaan की कोई सुगबुगाहट भी नहीं थी उनकी फिल्म की, मगर तभी से उसको बॉयकॉट करने की मांग की जा रही थी। जब फिल्म की रिलीज डेट करीब आई तो भारतीय जनता पार्टी के नेता, सांसद, मंत्री वो तक फिल्म के खिलाफ बोलने लगे। मगर फिल्म रिलीज हुई और अभी दो दिन में उसने तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं। बेशर्म रंग गाने पर लोग सिनेमा हॉल में थिरक रहे हैं, मानो उन नफरती चिंटों को एक करारा तमाचा दे रहे हो। क्या इस खबर का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे हम उर्मिलेश से।
अभिसार, <clears throat> बिल्कुल आपने सही फरमाया। देखिए, ये बायकॉट गैंग जो है वो बुरी तरह उसको जनता ने रिजेक्ट कर दिया। ये होती है जनता, और जनता सही मुद्दों के साथ जाती है। आ, मैं समझता हूं कि Bollywood की ताकत भी इससे उभरी है कि Bollywood से क्यों संघ परिवार और सरकार के लोग जो भाजपा के हैं वो क्यों इतना कुपित रहते हैं, कि क्यों नाराज रहते हैं, क्यों Bollywood को डिसमेंटल करने के फेर में लगे रहते हैं। यह है Bollywood की ताकत, बायकॉट गैंग का बिल्कुल रिजेक्शन।
इस मुद्दे पर मेरा क्या पंच है मैं आपको बताना चाहता हूं। कहीं ना कहीं जनता यह समझ रही है कि नफरत से किसी को फायदा नहीं है, नफरत की एक सीमित उम्र है। मगर हम सब जानते हैं कि नफरत का इस्तेमाल भारतीय जनता पार्टी ने बखूबी अपनी राजनीति के लिए किया है। बड़ा प्रश्न यह कि क्या Pathaan की सफलता 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए भी कुछ कहता है? इंतजार करना होगा। भाषा, इस मुद्दे पर क्या है आपका पंच?
देखिए, मेरा तो बहुत साफ मानना है कि चाहे वो बेशरम रंग हो या फिर Pathaan, झूमे जो Pathaan, तो मुझे लगता है कि जब Pathaan झूम रहा है स्क्रीन पर तो लोग उस पर मर मिटने को तैयार हैं। और शायद यह बहुत बड़ी जीत इस बात की है, एक मैसेज है नफरती बिजनेस करने वालों का, politics करने वालों का, कि इस देश में मोहब्बत की जो दुकान है उसके खरीदार ज़्यादा हैं और जितना भी आप कर लीजिए, पोस्टर फाड़ने के बाद भी लोग अंदर जा रहे हैं।
अब तो संघ परिवार समझ जाए कि भगवा उनका नहीं हमारा भी है।
आप जानते हैं भाषा, आ, मैंने फिल्म देखी जाकर और मैं देखता था कि जैसे बेशर्म रंग सॉन्ग आता था लोग बिल्कुल बौरा जाते थे, पागल हो जाते थे, ठीक है, मानो वो एक करारा तमाचा दे रहे हैं उन नफरती चिंटुओं को लेकर। और यही नहीं, फिल्म के क्लाइमैक्स की तरफ शाहरुख जब जय हिंद बोलते हैं ना, और वो सुभाष चंद्र बोस का जो डायलॉग है कि ये मत सोचो कि सैनिक जो है वो देश को, देश उसके लिए क्या कर सकता है, सैनिक ये सोचता है कि वो देश के लिए क्या कर सकता है।
वो देश के लिए क्या कर सकता है।
तील, तालियां, सीटियां इस तरह से, तो एक एक हुजूम था, एक जुनून था।
हम्म।
और मुझे खुशी इस बात की हो रही है कि वो युवा जिसे BJP और उसके प्रचार तंत्र ने व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के जरिए टारगेट किया, आज वही युवा थिरक भी रहा है। तो क्या उम्मीद करनी चाहिए इस युवा से?
देखिए, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं अगर Pathaan को आप देखिए कि ये जो सारे लोग नाच रहे हैं, बहुत समय बाद एक तो हॉल में ये दृश्य दिखाई दिया।
हम्म बिल्कुल।
कोरोना के बाद से Bollywood जो रसातल में जा रहा था, उसके बाद इस तरह का क्राउड जो गया है और जिस तरह से लोग एंजॉय कर रहे हैं, उससे एक बात साफ होती है कि भारतीय लोकतंत्र और भारतीय जनमानस सतरंगी है।
हम्म हम्म हम्म
इसको एक रंग में और नफरत के रंग में रंगना बहुत मुश्किल है।
बहुत खूब बात, बहुत खूब बात कही आपने।
और ये जब तक ये लोग समझेंगे नहीं, मुझे लगता है इससे बड़ा जवाब। और Shahrukh Khan ने जो संदेश दिया था कि मेरे अंदर पॉजिटिव है और मैं पॉजिटिव वाइब्स का इंतजार कर रहा हूं, मुझे भरोसा है, मुझे लगता है ये भरोसा भारतीय लोकतंत्र, युवाओं और पूरा का पूरा जो हमारा समाज का स्ट्रक्चर है, उसने ये दिखाया कि भाई आप कुछ भी कर लीजिए, हम तो जाएंगे।
हम्म हम्म
मैं तो आपको ये भी बताया कि किस तरह से लोग बाहर पोस्टर फाड़ने गए और उसके बाद वो फिल्म भी देख कर आ रहे हैं।
हम्म
तो ये एक आ, मुझे लगता है बैकलैश बहुत तगड़ा है, जिसे कैसे संघ पचाएगा, क्योंकि अब ये दिखाई दे रहा है कि उनके इशारों पे उनको लग रहा था कि बस वो ऐसे ऐसे करते जाएंगे और लोग कठपुतली जैसा नाचते जाएंगे, वो हो नहीं रहा।
हम्म हम्म ठीक है। उर्मिलेश जी, उर्मिलेश जी, प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी इस मुद्दे पर यूटर्न और जो नसीहत उन्होंने नरेंद्र तोमर, गिरिराज सिंह और जो तमाम नफरती गैंग्स को दी थी राष्ट्रीय कार्यकारिणी में, क्या प्रधानमंत्री भी इस नब्ज को समझ गए हैं कि नफरत एक सीमित सौदा है या हम जरूरत से ज्यादा आशावादी हो रहे हैं अभी?
Pragya सिंह,
नहीं, मैं इसको दूसरे रूप में देखता हूं। मुझे लगता है कि कई बार <clears throat> जो टॉप लीडर हैं, खासकर भारतीय जनता पार्टी के, सरकार के, वो टैक्टिकल होने की कोशिश करते हैं, क्योंकि जो इंटरनेशनल जो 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 हालात होते हैं, इंटरनेशनल रिएक्शन को भी वो भांपते हैं, क्योंकि Shahrukh Khan एक ऐसे अभिनेता हैं, एक ऐसे कलाकार हैं, एक ऐसी शख्सियत हैं जिनका न केवल भारत में बल्कि पूरे दुनिया में और ख़ासकर जो खाड़ी के देश हैं, इसके अलावा पूरा अरब वर्ल्ड बल्कि कहिए, और यूरोप में यूरोप में भी, अमेरिका तक उनका उनका जलवा है।
हम्म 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 हम्म
मैं स्वयं एक बार डेनमार्क की यात्रा पे था और मैंने देखा कि डेनमार्क की राजधानी में एक बड़ा उत्सव चल रहा है।
हम्म
वहाँ पर Shahrukh Khan के बड़े बड़े पोस्टर लगे थे और एक अनुराग कश्यप का था।
बिल्कुल।
तो मैं सोचा कि ये तो हीरो हैं नहीं, इनका कैसे है?
हम्म।
पता चला कि वो गेस्ट हैं वहाँ और वो आए हुए हैं वहाँ पर बोलने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो अनुराग कश्यप का भी बड़ा बड़ा कटआउट था। तो मुझे लगता है कि <clears throat> ये जो चीज़ है, सरकार में बैठे लोग भी एडवाइस देते होंगे और कई बार उस दबाव में आकर जो पॉलिटिकल लाइन, उनकी रियल पॉलिटिकल लाइन है, उससे कंप्रोमाइज करना पड़ता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, मैं एक और चीज बताना चाहता हूं।
सॉरी,
Shahrukh Khan, जो आप अंतर्राष्ट्रीय बात कर रहे हैं ना, Shahrukh Khan की फ़िल्म कुछ कुछ होता है उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे में रिलीज हुई थी और कुछ कुछ होता है, आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, वो पहली फ़िल्म थी जो यूके टॉप टेन और यूएस टॉप टेन में आई थी।
यूके
तो अंतर्राष्ट्रीय तौर पर शाहरुख इतना बड़ा ब्रांड है और इस इतने बड़े ब्रांड को आप झूठे केसेस में परेशान कर रहे थे, लगातार परेशान कर रहे थे। मैं एक चीज और बताना चाहता हूं यहां पर।
मैं आप कुछ
हाँ हाँ
लेकिन देखिए
पहले कहें उसके पहले एक लाइन जोड़ने दीजिए कि मैं समझता हूं कि Bollywood में Raj Kapoor के बाद ये दूसरे व्यक्ति हैं जिनकी इंटरनेशनल रूप से ब्रांडिंग है।
हाँ हाँ मैं मैं नहीं, मैं इसकी बात करूंगा, मैं कौन कौन है Raj Kapoor के अलावा भी।
जी जी।
आप जानते हैं भाषा, मुझे सबसे अच्छी बात क्या लगी Shahrukh Khan की, शाहरुख ने Pathaan पर एक इंटरव्यू अब तक नहीं दिया, उन्होंने बॉयकॉट गैंग से भी एंगेज नहीं किया। इनका दिमाग देखे किस तरह से चला, उस बॉयकॉट गैंग के नफरत को, उस नेगेटिविटी को उन्होंने अपनी फ़िल्म के प्रचार के लिए इस्तेमाल किया। कितना करारा तमाचा इन, इन नफरती चिंटुओं के लिए।
लेकिन देखिए देखिए ये भी बहुत मजेदार है कि इससे ये भी पता चलता है कि अगर आप अपने काम और अपने फील्ड पर, मतलब जमीन जो आपकी है उस पर आप पुख्ता पैर जमा के खड़े होते हैं तो लोगों को भी भरोसा होता है।
हम्म।
और मुझे लगता है कि अभिसार, एक हमें ये भी दिखाई दे रहा है कि समाज अब थोड़ा थक भी गया है।
हम्म।
हमारा जो समाज है, हमारे जो परिवार है, जो भारतीय समाज है, वो मनोरंजन चाहता है, वो अलग अलग रंगों में रहता है।
हम्म।
हमारे सारे त्योहार, अभी बसंत का मौसम चल रहा है, अब देखिए सारी जगह अलग अलग रंग हैं, अलग अलग गाने हैं, और उसमें आप युवाओं की सेक्सुअलिटी को, युवाओं के मनोरंजन को हर समय तलवार त्रिशूल पे लेकर पूरे समय जो आप कंट्रोल करना चाहते हैं, मुझे लगता है दरअसल Pathaan की जो जीत है इस समय, वो ये भी है, युवा चाहता था कि असर्ट करे और वो इतने दिनों से खामोश है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
आप देखिए कि तमाम तरह के Instagram पे रील बन रहे थे जो सिर्फ बेशरम रंग पे अलग अलग लोग कर रहे थे, वो भी एक प्रोटेस्ट का साइन है।
सही बात है।
तो मुझे लगता है कि प्रोटेस्ट भी कितना विविध हो सकता है, बिना पॉलिटिकल हुए, बिना उग्र हुए, आप संगीत से भी, आप डांस से भी, हर चीज से आप कह सकते हैं कि नहीं भाई तुम साइड में हो जाओ, हमें एंटरटेनमेंट चाहिए, हमें मनोरंजन चाहिए और हम शाहरुख को प्रेम करते हैं।
हाँ। बगैर उग्र हुए, बहुत सही बात है। हाँ। ठीक है। हाँ। मैं
दीपिका और शाहरुख दोनों निशाने पर थे।
ठीक है। हाँ। हाँ।
हिंदू औरत, भाई दीपिका को तो आरएसएस वाले हिंदू औरत नहीं मान रहे, पहले नाक काटने आ गए थे करनी सेना वाले, और अब उनके खिलाफ अपशब्द कह रहे थे।
हाँ। बिल्कुल। हाँ। फिर हम्म हम्म।
इन दोनों का जवाब दिया है कि हिंदू औरत या मुसलमान Shahrukh Khan उनके लिए Bollywood के स्टार्स हैं,
हम्म। मैं मैं एक और चीज अपने दर्शकों को बताना चाहूँगा, क्योंकि इसका जिक्र यहाँ पर उर्मिलेश जी ने Raj Kapoor के जरिए किया था। देखिए, जब आप मौजूदा फिल्म इंडस्ट्री पर हमला बोलते हैं तो कई दिक्कतें हैं। सबसे पहली बात, हिंदी फिल्म इंडस्ट्री पहले ही रसातल में जा रही है। एक ऐसे वक्त जब सरकार को समर्थन देना चाहिए, आप टारगेट कर रहे हैं अलग-अलग तरीकों से। ये वो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री है जहाँ सिर्फ Raj Kapoor नहीं, उर्मिलेश जी मैं आपको बता दूँ, मिथुन चक्रवर्ती, उनकी जो फैन फॉलोइंग थी रशिया, फॉर्मर सोवियत यूनियन में, उनकी एक फिल्म आई थी डिस्को डांसर, यहाँ तो जितनी चली सो चली, वो वहाँ जो चली पहली 100 करोड़ की फिल्म थी डिस्को डांसर, बताइए। और फिर आमिर खान की दंगल, उसने जो मैसिव बिजनेस किया चाइना में, ये है हमारा सॉफ्ट पावर। भारतीय जनता पार्टी और उनका जो प्रचार तंत्र, इसे खत्म करना चाहता है। और देखिए, Bollywood में ढेरों दिक्कतें हों, ट्रिविलाइज करता है कहानी को लेकर, मैं कहता हूँ चलिए अश्लीलता भी है, मगर एक जो खूबसूरत जज्बा था सेक्युलरिज्म का, कभी भी नफरत का प्रचार प्रसार नहीं किया जानबूझकर, जो इनके एक चाटुकार फिल्म मेकर ने किया था, नाम नहीं लेना चाहता हूँ, हाँ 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 बिल्कुल, तो कम से कम उसमें कभी नहीं Bollywood शामिल हुआ और वो सब ये बर्बाद करना चाहते हैं।
जो सो कॉल्ड ऑस्कर में नॉमिनेट हुई।
देखिए, मैं इसीलिए बार बार इस बात को शिद्दत के साथ कहता हूँ कि इस Bollywood को, जो हमारी एक ट्रेडिशन है, ग्रेट ट्रेडिशन है, आ, उसको मौजूदा जो संघ परिवार है, जिसको आप, जिसमें भारतीय जनता पार्टी भी शामिल होती है, ये वाकई उसको डिसमेंटल करने पर लगे हुए हैं।
हम्म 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 हाँ।
ये कोई मजाक की बात नहीं है, ये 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 गंभीर बात है। और हर वो मौका खोजते हैं कि कैसे Bollywood को कमजोर किया जा सके, क्योंकि Bollywood जो है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के किसी भी अभियान से ज़्यादा ताकत के साथ सच्चाई को, सच्चाई चाहे जिस रूप में भी आवे, रंगों को, सांस्कृतिक रंगों को, सभ्यता के विभिन्न आयामों को, प्लस लोगों के हाव भाव, उनके जीवन, तमाम चीज़ों को दर्शाती है और दर्शाता है।
हम्म हम्म हम्म
और दूसरी एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है जो आप कह रहे हैं, उसके साथ ही Bollywood में ये बात सही है कि सेकुलरिज्म को लेकर एक डोमिनेंट जो जो व्यू है वो ये है कि इस पर कोई कंप्रोमाइज़ उसने नहीं किया।
हाँ। हम्म बिल्कुल।
आप एक से एक ऐसी फिल्में बनी जिन्होंने लोगों को सोचने के लिए मजबूर कर दिया।
हम्म
जो बात पॉलिटिकल पार्टीज कहती थी तब वो लोग नहीं सोचते थे, लेकिन जब सिनेमा में आ गया लोग सोचना शुरू किए।
हाँ। हाँ।
और तीसरी बात देखिए, करोड़ों लोग, करोड़ों लोगों की इसमें मेहनत लगती है और उनका इन्वॉल्वमेंट है और जो परिवार जीते हैं, आप सोचिए एम्प्लॉयमेंट कितना बड़ा है
हम्म हम्म हाँ। बिल्कुल। हाँ।
और देखिए
मैं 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 एक मिनट एक
Bollywood,
एक चीज,
मिनट एक मिनट, मैं अपने दर्शक, बिल्कुल, मैं मैं एक मिनट, मैं अपने दर्शकों को बता दूँ, Pathaan की सफलता या Pathaan की वजह से कोरोना के दौरान जो सिनेमा हॉल्स बंद हो गए थे वो दोबारा रिवाइव हुए।
उसको ये बर्बाद करना चाहते हैं।
सिंगल स्क्रीन सिनेमा हॉल, देखिए सिंगल स्क्रीन सिनेमा हॉल की खास बात यह है कि जो गरीब है ना, मजदूर तबके का, वो जाकर यहाँ फिल्में देखता था, क्योंकि मल्टीप्लेक्सेस के 500 रुपए वो कहाँ से देगा।
वो रिवाइव हो रहे हैं। और Pathaan एक नहीं दो नहीं सौ देशों में दिखाई जा रही है। ये पहली फ़िल्म है। आप इकोनॉमिक्स के ज़रिए भी देखिए। लिहाजा बहुत ज़रूरी है कि Pathaan के ज़रिए फ़िल्म इंडस्ट्री रिवाइव हो, मगर
एक चीज मैं एक चीज मैं आपको और याद दिलाना चाहूँगी कि ये भी देखिए कि Pathaan ने एक नया इतिहास इस मामले में रचा कि जब विरोध हो रहा था, इतना हंगामा था बायकॉट गैंग का, उस समय शाहरुख ने जो कहा कहा, अमिताभ बच्चन ने भी अपनी चुप्पी तोड़ी और बहुत अहम बात कही कि अभिव्यक्ति की आज़ादी का सवाल उठाया उन्होंने, उन्होंने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का सवाल उठाया।
हम्म हम्म हाँ हम्म हम्म।
यानी आप ये सोचिए कि ये बायकॉट के जो कॉल था, सबको ये लगा कि ये सर के ऊपर आ जाएगा, दम घुट जाएगा, अगर अब नहीं बोले, अब हम सिनेमा हॉल नहीं गए तो शायद आने वाले दिनों में हो सकता है दर्शक डर गए हों, सिर्फ कश्मीर फाइल्स देखनी पड़े, फिर क्या होगा उनका।
और और भाषा ने जो ये बात रखी है उसी से जुड़ा हमारा दूसरा मुद्दा है। BBC की एक डॉक्यूमेंट्री आती है गुजरात दंगों पर, और मोदी सरकार तमाम तरीकों से उसे दबाने में लग जाती है, मगर ये बैकफायर इसलिए कर जाता है क्योंकि वो हर जगह मौजूद है, टॉरेंट साइट्स पे मौजूद है, कई यूनिवर्सिटीज इसको दिखा रही हैं, साउथ में या JNU में भी उसकी लगातार कोशिश की गई। मगर मैं जो सवाल यहां पूछ रहा हूं हमारे दूसरे मुद्दे के जरिए कि क्या हम एक लोकतंत्र के जरिए मजाक नहीं बनते जा रहे हैं? क्या है इस खबर का पंच? भाषा आप बताएं।
देखिए, मेरा मानना है कि BBC की फिल्म का आना और जिस बड़े पैमाने पर लोगों ने उसे देखा और उससे जिस तरह की बेचैनी मोदी सरकार को हुई, उसने पूरा खुलकर खेला इस फिल्म को दबाने का, उससे दो तीन चीजें बहुत साफ हैं कि इंटरनेशनल फैनफेयर जो है मोदी जी का, वह बिगड़ गया है, वह सवाल उठ रहा है और ये सवाल जवाब देने के बजाय जिस तरह से वो क्रश करेंगे, और मुझे लगता है जितना क्रश किया जाएगा उतना ही ज्यादा यह सवाल उठेगा कि मोदी जी 2002 कत्लेआम के जो दाग हैं वह अभी भी जिंदा हैं और ये परेशान करेगा सवाल 2024 तक।
इस मुद्दे पर मेरा क्या पंच है मैं आपको बताना चाहता हूं। प्रधानमंत्री Narendra Modi का वो बयान याद है आपको कि इस देश में आलोचना होनी चाहिए। अब प्रधानमंत्री का ये जो बयान है ना, मुझे महाभारत का एक प्रकरण याद आता है। आपको याद होगा महाभारत में एक, एक घटनाक्रम है जब अश्वत्थामा के बारे में खबर आती है कि वो मारा गया है। उनके पिता द्रोणाचार्य युधिष्ठिर की तरफ देखते हैं कि आप सत्य बोलते हैं, क्या वाकई अश्वत्थामा मारा गया है? तो युधिष्ठिर कहते हैं अश्वत्थामा मारा गया, और उसके बाद बहुत धीमे स्वर में कहते हैं मगर वो हाथी था, और उसी वक्त कृष्ण जो हैं वो शंखनाद कर देते हैं। यानी जो असली मुद्दा है वो दब जाता है। मुझे क्या लगता है, प्रधानमंत्री कहते हैं कि आलोचना करो, होनी चाहिए, मगर मेरी मत करो, धीमे स्वर में यह भी बोल देते हैं। तो उर्मिलेश जी, इस मुद्दे पर क्या है आपका पंच?
देखिए, मैं इसको अगर कॉन्स्टिट्यूशनल पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो ये बैन करना और दूसरी बात कि लड़के या लड़कियां या आम लोग जो भी इसको इसका प्रदर्शन कर रहे हैं उसको पुलिस भेज करके रोकना, ये बिल्कुल इलीगल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि संवैधानिक तौर पे कोई इस तरह का नोटिफिकेशन नहीं है। जहां तक मेरी जानकारी है, मैंने कोई ऐसा नोटिफिकेशन नहीं देखा कि किस प्रावधान के तहत ये किया गया है, पहली बात। और दूसरी बात जो है कि भारतीय लोकतंत्र जिसकी चर्चा सब लोग कर रहे हैं, ये उसका वाकई अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मजाक उड़ाने वाली घटना है।
मैं समझना चाहता हूं इस मोदी सरकार से भाषा यहां पर कि आप किस जमाने में लोगों के ट्वीट पर अंकुश डाल रहे हैं, डॉक्यूमेंट्री पर बैन डाल रहे हैं, क्या ये लोग स्टोनेज में रह रहे हैं, क्या ये क्या ये सत्रहवीं शताब्दी में रह रहे हैं? वो सब जानते हैं इंटरनेट है, टॉरेंट है। मेरे ख्याल से कई ऐसी मिसालें भी आई हैं कि लोगों ने बताया कि इसके अंदर Pathaan फ़िल्म है और जैसे ही लोगों ने क्लिक किया, डाउनलोड किया तो वो BBC की गुजरात डॉक्यूमेंट्री है।
BBC हाँ, देखिए मुझे लगता है कि नहीं, मुझे लगता है कि अभिसार इनके दिमाग में जो मिथ बोलते हैं ना, पूरे समय झूठ बोल बोल के बोल बोल के, दरअसल ये भी झूठ को एक्सेप्ट करने लग गए सच्चाई के तौर पे।
क्या सोच है सरकार की, कौन इन्हें एडवाइस करता है? हम्म
इन्हें लगा कि ये सारे लोग भक्तगण हैं, बस जैसे ही चुटकी बजाएंगे सब कुछ वैसे ही हो जाएगा। मुझे लगता है ये बैकफायर इस मामले में भी किया कि अगर शांतिपूर्ण ढंग से इस फिल्म को जाने देते तो इतने लोग नहीं देखते।
हम्म
BBC की इससे पहले की डॉक्यूमेंट्रीज इतनी नहीं देखी गई जितनी ये देखी गई, क्योंकि इतना दबाव डाल दिया गया कि इसको आप देखेंगे। और आप देखिए जिस तरह का एक सत्याग्रह जैसा शुरू हुआ, Mahua Moitra से लेके अनगिनत लोगों ने Twitter पर इसके लिंक्स डाले कि ठीक है हम जा रहे हैं स्टेट के खिलाफ, जो कार्रवाई करनी हो करो।
हम्म हम्म
JNU से लेकर जामिया से लेकर केरल से लेकर तमिलनाडु तक में छात्र इसका सामूहिक प्रदर्शन करने पे उतरे। क्यों? ऐसा नहीं कि गुजरात 2002 में जो कत्लेआम हुआ उसकी सच्चाई सामने नहीं आई, उसकी सच्चाई का सामने आना उस समय और आज 2023 में 2024 की जब शुरुआत हो रही है, शायद मोदी जी के लिए खतरे की घंटी है कि दोबारा से 2002 का भूत उन्हें परेशान करेगा।
हम्म हम्म मगर मैं मगर ठीक है, मगर नहीं, मगर मैं इसका मैं इसे एक अलग नजरिए से देखता हूं यहां पे उर्मिलेश जी। चलिए बात हो रही है, एक पत्रकार होने के नाते ये तमाम हम बातें कर रहे हैं, मगर आप भी इस बात को बखूबी जानते हैं, जैसे ही गुजरात आता है भारतीय जनता पार्टी राजनीतिक तौर पर उससे अपने पक्ष में भुना लेती है। बिल्किस बानो देखिए, गुजरात चुनावों के दौरान देखिए, इस चीजों को, इन तमाम चीजों को लेकर भारतीय जनता पार्टी को शर्मिंदा होना चाहिए था, मगर उसे तमगे की तरह उन्होंने पहना। मैं ये कह रहा हूं, इस डॉक्यूमेंट्री का सामने आना राजनीतिक तौर पर फायदेमंद तो नहीं है मोदी जी के लिए।
देखिए, मैं इसका जवाब दूसरे एक सवाल के साथ करूंगा, वो ये कि मुद्दे जो होते हैं आमतौर पे, जितने मुद्दे मोदी जी या उनकी पार्टी ने इस्तेमाल किए हैं अपने पक्ष में, मैं समझता हूं कि वो तभी कर पाए जब अपोजिशन, यानी जो हमारा राजनीतिक विपक्ष है देश का, वो बिल्कुल कामयाब नहीं था, बिल्कुल निकम्मा हो गया था, वो इस लायक नहीं था कि वो एक सच को भी जनता तक पहुंचा पाए।
हम्म हम्म। हम्म।
जैसे उदाहरण के तौर पे मैं बहुत सारे ऐसे उदाहरण आपको दे सकता हूं कि अनेक बातें जो BJP के विरुद्ध जानी चाहिए थी, उनको फायदा BJP ने उठा लिया, क्योंकि या तो विपक्ष के नेताओं के पास बोलने का अकल नहीं है, वो ग्रासरूट रियलिटी से रूबरू नहीं है, सोचते हैं अंग्रेजी में, अंग्रेजी मुझे भी प्रिय है, अंग्रेजी बहुत ज्ञान की भाषा है, मैं भी चाहता हूं कि अंग्रेजी मेरी और अच्छी हो जाए, लेकिन वो वाकई अंग्रेजी में सोचते हैं और जनता से बिल्कुल कटे रहते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे नेता अगर जब कोई बात आती है तो इस्तेमाल नहीं करना जानते, उपयोग नहीं करना जानते और जनता के बीच में वो जाते नहीं है कैंपेन करने, सिर्फ समझते हैं कि Twitter पर डाल देंगे। जैसे इन्होंने Mahua Moitra जी का नाम लिया, बहुत पॉपुलर हैं, लेकिन किन लोगों के बीच पॉपुलर हैं?
हम्म।
Only middle class, middle class.
हम्म।
आप पता कर लीजिए गांव देहात में कितने लोग Mahua Moitra को जानते हैं, आप बता दीजिए हमको, उनकी बातों में कितने लोग आएंगे।
हम्म।
तो मेरा यह कहना है कि जब तक ग्रासरूट लेवल पर, जमीनी स्तर पर जाकर संगठन नहीं होगा, संगठन के कार्यकर्ता नहीं होंगे, तब तक आरएसएस
ठीक है। हाँ। हाँ। ठीक है, इस पर
नहीं देखिए, मैं
के
अपना त्वरित जवाब दीजिए,
इस बात से देखिए
आरएसएस को
फिर मैं एक और
देखिए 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 देखिए
काउंटर करना बहुत
कुछ एक हाँ
इस
कठिन है।
हाँ।
बात से मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूं जो उर्मिलेश जी ने कहा। मेरा साफ मानना है कि गुजरात गुजरात 2002 में जो कत्लेआम हुआ उसका फायदा गुजरात की परिधि के बाहर भाजपा को नहीं मिला। इसीलिए आप देखिए कि 2014 में गुजरात नहीं, अच्छे दिन था, विकास था नारा।
हम्म।
और उसके बाद आप देखिए दूसरी चीज, दूसरी चीज, दूसरी चीज, एक मिनट मुझे बात खत्म करने दीजिए।
नहीं नहीं, मैं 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 बताता हूं, एक मिनट भाषा, नहीं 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 नहीं, जो उनका कट्टर समर्थक है, उनका कट्टर समर्थक है, आज भी वो यही कहता है।
नहीं, मैं कह रही हूँ राष्ट्रीय नहीं, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय छवि की बात आप करिए अभिसार। अगर ऐसा होता तो 2014 में गुजरात में मुसलमानों को सबक दिखाया, वो नारा था क्या?
हाँ हाँ ठीक है, नहीं नहीं नहीं, मगर मगर भाषा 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 अंडर करंट हमेशा से रहा है।
अच्छे दिन था, पंद्रह लाख था, विकास था, उसके साथ साथ ये था।
आज भी जो उनका कट्टर भक्त हुए कहता है कि ये वो सरकार है, ये वो नेता है जो मुसलमानों को ठिकाने लगा के रखता है, क्या यह हकीकत नहीं है?
बिल्कुल बिल्कुल सही। मैं नहीं नहीं मैं मैं कह रही हूँ अगर ऐसा होता तब तो मोदी सरकार को बल्ले बल्ले हो जाना चाहिए था BBC पर।
हम्म।
क्यों नहीं, क्यों इतनी परेशान हुई? क्योंकि उसने बहुत मुश्किल से नहीं, अंतर्राष्ट्रीय छवि, अंतर्राष्ट्रीय छवि और राष्ट्रीय स्तर पर भी वो लगातार ये बोल रहे हैं।
मुझे ऐसा लगता है कि वो अपने अंतर्राष्ट्रीय छवि बिगड़ने से चिंतित हैं।
मोदी जी ने एग्जीक्यूटिव मीटिंग के बाद कहा कि मुसलमानों और 60 कॉन्स्टिट्यूएंसीज चिन्हित की, किसी और पार्टी ने नहीं की।
ठीक है, ठीक है, हम्म,
60 कॉन्स्टिट्यूएंसीज चिन्हित करके कहा कि हमारे कार्यकर्ता मुसलमानों के घर जाएंगे।
ठीक है,
क्यों? क्योंकि उनको लग रहा है कि जो राष्ट्रीय छवि विकास पर बनी है।
ठीक है,
आप ये भी देखिए कि अभी भी पॉलिटिकल नोशन में सारे लोग डेरा सच्चा और सारे लोग Pragya Thakur और सारे लोग नरोत्तम मिश्रा नहीं हैं, वो वो भी ध्यान देने की जरूरत है।
हम्म, ठीक है, ठीक है। चलिए, मैं अपने दर्शकों को एक जानकारी देना चाहता हूं इस सवाल के जरिए।
मैं आपको ये बतलाना चाहूँगा कि जब मोदी जी विपक्ष में थे तो उनका बयान याद कीजिए, जब उन्होंने कहा था कि जब तक BBC पे खबर नहीं आ जाती थी किसी को विश्वास नहीं होता था आकाशवाणी पर, दूरदर्शन पर, ये बात उन्होंने खुद ने कही थी। और अब आप BBC पर अंकुश डाल रहे हैं। और एक और बात, क्योंकि मैंने खुद पांच साल BBC में काम किया है, आपके सामने कुछ हकीकत पेश करना चाहूंगा, क्योंकि इनका प्रचार तंत्र क्या कह रहा है लगातार कि BBC में हिम्मत नहीं है अपनी सरकार यानी ब्रितानी सरकार पर कोई टिप्पणी करने की। मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि BBC ने अपनी सेना पर तक सवाल उठाया है। आपके स्क्रीन्स पर एक एक करके यह आर्टिकल देखिए, Churchill's legacy still painful for Indians. वो व्यक्ति जो विश्व युद्ध दो का नायक था ब्रिटेन का, उसके बारे में BBC ने बाकायदा लेख छापा है कि चर्चिल की विरासत भारत के लिए दुखदाई है। आगे देखिए, UK government and military accused of war crimes cover up. सीधे अपने मिलिट्री पर सवाल, क्या भारतीय मीडिया इस तरह से कर सकता है? बिल्कुल नहीं, देशद्रोही बता दिया जाएगा। तीसरा, the forgotten atrocities, Britain's history of abuse in Palestine. आप सब जानते हैं कि फलस्तीन और इसराइल को लेकर ब्रितानी सरकार कहां झुकी हुई है, और यहां पर BBC सीधे सवाल उठा रही है अपने सरकार पर, अपनी सरकार की सेना पर। और आखिरी आपकी स्क्रीन पर देखिए, how Britain's role in slavery and empire shape modern America. Britain के वजूद पर सवाल, वजूद पर सवाल।
भाई देख देखिए, मैं अभी अभिसार अभिसार मैं तो ये कह रहा हूं कि अगर इंडियन मीडिया इस स्थिति में होता कि वो ऐसी कोई फिल्म बना ले, एक एपिसोड ही बना लेता, पहला वा, पहला वाला जिसकी बड़ी चर्चा है, मैंने तो नहीं देखा है, सुना, लेकिन सुना है, काफ़ी चर्चा उसकी है।
BBC से सीखे हमारा मीडिया ना फालतू की बात करने के। हम्म हम्म
लेकिन अगर ऐसा एपिसोड कोई बना देता तो BBC को कौन देखता, मामला ही नहीं आता।
हम्म बिल्कुल।
भाई आपने अपने देश में हालात ऐसे नहीं रखे हैं कि लोग खुल करके स्वतंत्र ढंग से पहल करके अपनी फिल्म बना सकें।
और देखिए BBC, हाँ
एक सेकंड, एक सेकंड,
हाँ
हाँ,
एक सेकंड। दूसरी बात यह है कि पिछले सात साल छह साल का उठा लीजिए उदाहरण, चाहे इस देश के, मैं बिना नाम लिए कह रहा हूं कि बड़े कारपोरेट घराने हों, चाहे प्रधानमंत्री मोदी हों, चाहे आरएसएस हो, चाहे BJP हो, सबसे बड़ी रिवीलिंग स्टोरीज कहीं आई हैं तो Washington Post, New York Times या आपके BBC या और इस तरह की विदेशी एजेंसियों में।
हम्म ठीक है, हम्म हम्म ठीक है,
क्यों नहीं भारत के अखबारों और भारत के आई मीन टेलीविजन चैनलों ने किया, खासकर चैनलों ने, अखबारों ने तो फिर भी किया।
ठीक है, चलिए। चलिए, ठीक है, ठीक है,
कई ऐसी मैगजीन्स हैं जिन्होंने रिस्क लेकर किया,
लेकिन गुजरात गुजरात 2000 गुजरात
बहुत दस सेकंड, दस सेकंड, सिर्फ दस
रिस्क लेकर किया।
गुजरात 2002 पर भारतीय पत्रकारों ने और मीडिया घरानों ने
सेकंड।
नहीं, उस समय सरकार दूसरी
बहुत
हाँ
थी, उस समय
बहुत हिम्मत करके और बहुत,
हाँ
सरकार दूसरी थी,
नहीं नहीं, लेकिन मैं कह रही हूँ कि हमें ये नहीं, BJP
हाँ, BJP की सरकार थी, वैसे BJP
यहां यहां
बीजे
की ही सरकार थी।
नहीं थी, दिल्ली में नहीं थी।
हाँ नहीं, दिल्ली में थी बिल्कुल।
2002 में 2002 में अटल
2002 के दौरान जो एनडीटीवी की रिपोर्टिंग थी।
हाँ, ऐसी सरकार नहीं थी, ऐसी सर,
अटल बिहारी अटल बिहारी प्रधानमंत्री थे, हमें नहीं
हाँ हाँ हाँ
ऐसी सरकार लेकिन नहीं
भूलना चाहिए उस समय थे।
हाँ
थी।
लेकिन मैं कह रही हूँ भारतीय पत्रकारों ने उस समय मीडिया पर ऐसा कब्जा नहीं था और भारतीय पत्रकारों
हाँ हाँ
यही यही बात
ने
बिल्कुल।
मैं कह रहा हूं।
बहुत दिलेरी के साथ, बहुत मजबूती के साथ तमाम तथ्यों को रखा, डॉक्यूमेंट किया और उसका आधार BBC की डॉक्यूमेंट्री फिल्म में मिलता है।
चलिए चलिए,
भारतीय पत्रकार उसमें भी बोलते हैं।
नहीं, आज के कॉन्टेक्स्ट में
हम बात पत्रकारिता की कर रहे हैं, बस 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 बस, हम बात पत्रकारिता की कर रहे हैं और पत्रकारिता शर्मसार हुई है एक बार फिर। वो है मेरा तीसरा मुद्दा, धीरेन्द्र शास्त्री, जिसे मैं ढोंगी कहता हूं, वो एबीपी के न्यूज के एक पत्रकार की पूरी कुंडली खोल देता है कि तुम्हारे चाचा ये हैं, वो हैं, ये हैं, और वो तमाम जानकारी जो है Facebook पर मौजूद रहती है। पत्रकार लोटने लगता है, लोटने लगता है, चैनल भी उसे डिफेंड करता है। और देखिए विडंबना देखिए, ये वही चैनल है जहां जिसका सदस्य जब मैं था, जिसका पत्रकार जब मैं था, तो आसाराम से मैंने आधा घंटा इंटरव्यू किया था, आसाराम हिल गए थे और मेरे सवालों का जवाब देने के बजाय ओम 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 इस तरह से करने लग गए थे और उसके तुरंत बाद उनकी गिरफ्तारी भी हुई थी। यह हालत हो गई एबीपी न्यूज की। क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत आपसे भाषा।
अभिसार, मेरा साफ मानना है कि इसमें एक बार फिर भारतीय मीडिया को शर्मसार किया है और साथ ही साथ यह बताया है कि भारतीय मीडिया किस तरह से संविधान के खिलाफ काम करता है। देश के संविधान में 51 ए एच में साफ-साफ लिखा है कि अंधविश्वास को फैलाना अपराध है और यहां पर मीडिया चैनल एक के बाद एक, अ, अंधविश्वास फैलाते हैं, ढोंग रचते हैं और डाइवर्ट करते हैं मुख्य मुद्दे से दर्शकों का, देश की जनता का दिमाग, जो अपराध है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
मैं देश की जनता से यह अपील करना चाहता हूं कि देश की जनता को फैसला करना है कि वो एक धीरेन्द्र शास्त्री से प्रेरित होना चाहता है जो मंच पर खड़ा खड़े होकर कथावाचन के नाम पर नफरती बातें करते हैं, बरगलाते हैं, कई बार गलत बयानी करते हैं, या फिर दूसरी तरफ सुहानी शाह, एक मैजिशियन, एक मेंटलिस्ट जो लगातार ऐसे लोगों का पर्दाफाश करेंगे। देश की जनता को फैसला करना है क्योंकि आखिरकार दिमाग तो आपका है ना। क्या इस खबर का पंच बताइए उर्मिलेश जी।
देखिए, दो धीरेन्द्र शास्त्री के बारे में मेरी बिल्कुल समझ साफ है कि वो परिवार का प्लांट है और ये जो परिवार है, चूंकि उसका प्लांट है इसलिए मीडिया ने जो कवरेज किया, खासकर टीवी पुरम ने, वो उसका जो कवरेज किया जिसमें वो समर्पित होने वाला पत्रकार भी शामिल है, उसका चैनल भी शामिल है, ये सारे के सारे लोग प्लांट की तरह काम कर रहे थे, वे भी प्लांट थे और ये कोलेबोरेशन के साथ सब कुछ हुआ है।
आ, मैं भूल नहीं पा रहा हूं उर्मिलेश जी किस तरह से वो पत्रकार जो है पांव पड़ता है, <laughs> नारेबाजी लगाता है। मैंने अपने शुरुआत में अपने इंट्रोडक्शन में कहा कि ये वही मंच है, ये वही एबीपी न्यूज है जहां मुझे भेजा गया था आसाराम का इंटरव्यू करने और कहा गया था कि आप सारे सवाल पूछना।
पॉक्सो को जो तमाम आरोप थे और तमाम मुद्दों को लेकर मैंने उनसे सवाल किए थे। मैं नहीं भूला हूं कि उस वक्त आसाराम से मैंने कहा था कि आप मेरे सामने बैठेंगे, उन्होंने मना कर दिया था, कहते हैं मैं आसाराम हूं, मैं ऊपर बैठूंगा। मैं नीचे खड़ा रहा, सारे सवाल पूछे और अब देखो क्या हालत हो गई है।
दुखद अभिसार ये है कि ये वैसा ग्रुप है एक जिसकी ट्रेडिशन रही है जर्नलिज्म में, गौरवशाली ट्रेडिशन।
हम्म, बिल्कुल।
इसका एक अंग्रेजी अखबार है टेलीग्राफ, जो आज भी इस देश के जो लिबरल्स हैं, डेमोक्रेट्स हैं, सेकुलर लोग हैं, उनकी पसंद है अंग्रेजी में।
हम्म,
अंग्रेजी में जो तीन चार पसंद किए जाने वाले अखबार इस समय हैं, हिंदी में तो हालात नहीं।
हाँ,
मतलब उसकी हेडिंग का इंतजार रहता है अभी
हम्म,
एग्जैक्टली, हिंदी में तो अखबार पढ़ने लायक नहीं रह गए हैं, मुझे कहने से में कोई शर्म नहीं है, मैं हिंदी पत्रकार हूं, लेकिन अंग्रेजी में फिर भी चार पांच अखबार हैं जो सीरियसली निकाले जा रहे हैं इतने तनाव और दबाव के बावजूद भी, और उनमें एक टेलीग्राफ भी है।
उर्मिलेश जी।
हम्म,
लेकिन उसी ग्रुप से संचालित जो एबीपी है, ये उसके पत्रकार का जिक्र आप कर रहे हैं जिसमें आप काम कर चुके हैं और जिसमें मैं इस, इस एज ए एक्सपर्ट में बैठा करता था और मैं अब नहीं जाता।
हम्म, एज एन एक्सपर्ट गए हैं आप। हाँ, हाँ, हाँ,
तो मेरा ये कहना है ये दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है भारतीय मीडिया की। तो मैं जब कह रहा था आपसे अभिसार कि 2002 के दंगों के दौरान जो सरकार थी वो आज जैसी नहीं थी।
हम्म, हम्म,
क्यों नहीं थी? वो भी वैसा ही बनना चाहती थी, लेकिन उस वक्त सरकार के पास बहुमत नहीं था, BJP का, आरएसएस का बहुमत नहीं था, वो एक गठबंधन सरकार थी, उसमें अटल बिहारी वाजपेयी गठबंधन सरकार के प्रधानमंत्री थे।
हम्म, हम्म।
आज गठबंधन
नहीं, मेरे ख्याल से बात बहुमत का नहीं है।
नहीं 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 देख,
नहीं नहीं, मैं बता, नहीं, मैं एक मिनट सुनना पड़ेगा।
नहीं, नहीं,
बात बहुमत की नहीं है सर, बात नियत की है, क्योंकि प्रधानमंत्री Narendra Modi को लार्जर देन लाइफ छप्पन इंच का सीना, वो वाजपेयी जी की शख्सियत नहीं थी, लिहाजा वो फर्क था।
मैं वही
ये ना भूलें, उसी वाजपेयी सरकार ने तहलका को कितना परेशान किया था, किया था उन्होंने अपने स्तर पर, वो कोई मना नहीं कर रहा है, मगर वो सोच अलग थी। तो जब आप ये तुलना करते हैं, ये बेमानी तुलना है।
नहीं, इसलिए नहीं है कि अगर कल्पना कीजिए थोड़ी देर के लिए
और
हम्म,
कि वाजपेयी जी के पास भी आज की तरह प्रचंड बोलने दीजिएगा, आज की तरह प्रचंड बहुमत होता तो आरएसएस भी उनसे वही करवाती जो आज हो रहा है।
हम्म, हाँ, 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 वो तो दिखाई देता है।
देखिए देखिए खैर मुझे लगता है कि ये डिबेट ऐसी डिबेट है जो इस मंच पे नहीं हो सकती और दोनों सरकारों में बुनियादी फर्क है। यहाँ पर मोदी, हाँ दिखाई देता है 2002 का टैग लेकर और तमगा लेकर मोदी जी केंद्र की राजनीति में पहुंचे हैं।
हाँ, हम्म, हम्म,
मेरा मानना है कि टीवी जब मैं देख रही थी तो मुझे लग रहा था कि टीवी में वापस भूत प्रेत काल की वापसी है क्या, क्योंकि भूत प्रेत काल हम देख चुके हैं।
हम्म, हम्म। नहीं तो आठ साल से क्या चल रहा है?
और और नहीं, भूत प्रेत जो पहले दिखा रहे थे, नहीं अभी तो ये खाली टूल किट टूल किट दिखा, नहीं नहीं, वो पहले जो भूत प्रेत दिखाते रहते थे कि यहाँ पर पैर हैं, यहाँ पर ये हैं, उसी तरह का अंधविश्वास परोसते हैं।
आठ साल से भी भूत प्रेत काल ही है, नफरत काल है, नफरत में ही तो भूत पनपते हैं। हाँ, हाँ,
और देखिए इसमें हमें ये भी ध्यान रखना जरूरी है कि ऑल ऑफ सडन अचानक ही सारे टीवी चैनल इन्हीं बाबा की शरण में पहुँचे।
हम्म,
जो आज तक के तिहाड़ी जी हैं वह भी इनसे बात करने पहुँचे हैं।
हम्म। हाँ।
तो आप ये देखिए कि सारा का सारा डिबेट जहाँ पर जोशी मठ धस रहा है, भाजपा सरकार संकट में है, वह सब सीन से गायब हो जाता है।
हम्म।
और सुबह से शाम तक सिर्फ और सिर्फ ये अंधविश्वास, या फिर आपको लगता है कि बहुत अंधविश्वास हो गया तो उसको काटने के लिए दूसरे ढंग के जुगाड़ जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, लेकिन खतरनाक डाइवर्जन है और एक ये टूल किट है जिसमें आप वो बता रहे हैं कि आपके पास खेलने के लिए नफरत नहीं तो आप अंधविश्वास खेलेंगे।
हम्म। हम्म। मैं ठीक है। हाँ। मैं अपने दर्शकों से कहना चाहता हूँ, मैंने अपने पंच में सुहानी शाह का जिक्र किया, एक मैजिशियन जिन्होंने ये बतलाया कि भाई ये सब जादू है, ये किस्म की कला है, विज्ञान है, ये कोई चमत्कार नहीं है। बड़ा प्रश्न देश की जनता के सामने है कि वो ऐसे रैशनलिस्ट को फॉलो करें या वो धीरेन्द्र शास्त्री जिसकी जुबान भी गंदी है। भूल जाइए कि आप एक कथावाचक है। देखिए, मैं मुरारी बापू को भी सुनता हूँ, मैं ब्रह्म कुमारी की शिवानी को भी सुनता हूँ, श्री श्री रविशंकर को भी अगर आप कथावाचन में सुनो, कभी वो नफरती बातें नहीं करते। ये आदमी प्योर नफरत उगलता है। तो देश की जनता के सामने भैया आप किससे प्रेरणा लेना चाहते हैं?
और और उर्मिले अभिसार, एक बात ध्यान दीजिए कि यही शख्स अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति का जो चैलेंज था, हमें ये नहीं भूलना चाहिए और दर्शकों को भी याद रखना चाहिए कि यही शख्स जब अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति चैलेंज करती है कि तुम यहाँ आ गए हो, तुम बैठो, हम तुम्हें पाँच लोग भेजेंगे और उनका बायोडाटा बताओ, वहाँ से बोरिया बिस्तरा बैठा के उठ जाता है, भाग जाता है वो।
हाँ। हाँ। नहीं, और वो फिर बाद में मुझे याद है उसी जब वो जो एबीपी न्यूज का पत्रकार नतमस्तक हो रहा था तो बाद में क्या कहा था, नंगा कर दिया जाएगा और आगे से मैं कोई कुछ नहीं कहूँगा।
हाँ जी।
और त, और
उसका डर दिखाई दे रहा था।
तो ये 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 इससे ये पता चलता है कि जो अंध श्रद्धा निर्मूलन समिति
तब भी
हाँ।
जैसी साइंटिफिक संस्थाएँ हैं देश में जो लगातार बता रही हैं कि सारे बाबा फ्रॉड हैं, हम जानते हैं इस समय देश कैसे देख रहा है डेरा सच्चा जैसे बलात्कारी बाबा को, तो ये एक खतरनाक ट्रेंड है कि कल्ट की वापसी करने की कोशिश है।
ठीक है। हम्म। ठीक है। हाँ। ठीक है, एक त्वरित टिप्पणी और फिर मैं कार्यक्रम को यहीं विराम देता हूँ।
नहीं तब भी तब उस जब वो कोसता है मीडिया को और कहता है कि मैं नंगा कर दूँगा तब भी मीडिया के लोग नहीं जागते, खासकर टीवी पुरम के।
हाँ। बाप रे, शेमफुल।
और जितने चैनल हैं वो बाबा को, जबकि दूसरे अगर मान लीजिए किसी पॉलिटिकल पार्टी का लीडर अदर देन BJP थोड़ी सी क्रिटिकल टिप्पणी कर देता है मीडिया पर, तो ऐसा लगता है कि उसका सर तोड़ देंगे ये लोग, उसकी पूरी की पूरी सियासत को बर्बाद कर देंगे।
हम्म। या
अब देख लीजिए एक एक नेता को, अनेक नेता, अनेक नेता, अरे आप देख लीजिए उत्तर बिहार का जो एक मंत्री चंद्रशेखर शिक्षा, अब ठीक है रामचरितमानस पर उनकी अपनी बात है, अपनी टिप्पणी है, आप उससे सहमत हो सकते हैं, असहमत हो सकते हैं, लेकिन उनको जिस तरह से अपमानित किया गया, जिस तरह से 40 करोड़ का कि जिहवा काट लाओ, उनकी जी, जीभ काट लो और
दिग्विजय सिंह का जो बयान था राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के दौरान। हाँ बिल्कुल। हम्म ठीक है। हम्म हम्म
तो मुझे लगता है कि अभिसार ये बहुत साफ दिखाई देता है कि टीवी में जो टूल किट है
उसको दिखाया गया।
हम्म।
कि आप जब तक नफरत फैला सकते हैं नफरत फैलाइए, बायकॉट फैला सकते हैं बायकॉट फैलाइए, और जब ये ना हो तब आप अंधविश्वास परोसिए और सिर्फ अंधविश्वास पर अपने टीआरपी की रेटिंग बढ़ाइए, सारे चैनल उसी में रंगेंगे।
चलिए ठीक है। मगर दिलचस्प बात यह है कि ये जो तीनों घटनाक्रम जिसका मैंने आज आपके सामने जिक्र किया, ये सब बढ़ रहे हैं 2024 के लोकसभा चुनावों की तरफ। क्या इसका असर 2024 के लोकसभा चुनावों में पड़ेगा? क्या सरकार और विपक्ष के जहन में ये तमाम चीजें फैक्टर इन कर रही हैं? इसका हमें इंतजार करना होगा। बहुत बहुत शुक्रिया उर्मिलेश जी और भाषा, आप दोनों का। इंडिया की बात में बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।